हेलो गाइस, मेरा नाम है आदर्श। तो Mi mix alpha तो आपको याद ही होगा, जिसमें आपको चारों कॉर्नर में ओनली ऑन स्क्रीन ही देखने को मिलता था, कोई भी ब्रेसेस नहीं, कुछ भी आपको देखने को नहीं मिलता था, ओनली ऑन display ही। लेकिन हालांकि ये फ़ोन को बेचा नहीं गया था, ओनली ऑन शोकेस ही किया गया था, क्योंकि भाई Mi mix जो सीरीज़ थी इनकी, इनका मेन मोटिव क्या था कि भाई शोकेस कराया जाए, जो future की technology है वो आपको वहाँ पे प्रेजेंट टाइम में ही आपको दिखाया जाए। हालांकि बेचा ना जाए, क्योंकि भाई बेचने पे स्मार्टफोन बहुत ज़्यादा महंगा हो जाएगा और कोई ज़्यादा परचेस करेगा नहीं। तो अब भाई इसका जो एक स्टेप और आगे बढ़ चुकी है, Mi Mix 4 जो है वो चाइना में लॉन्च हो चुका है। हालांकि मुझे तो लग रहा है कि ये फ़ोन बिकेगा, क्योंकि भाई इसकी प्राइस भी सामने आ चुकी है। यस, Mi Mix 4 में क्या हो रहा है कि जो in display camera आपको दिखाया जा रहा है, जो सेल्फी कैमरा आप सामने देखते हो वो अब in display हो गया, यानी डिस्प्ले के अंदर हो गया है। आप अगर सामने से डिस्प्ले देखोगे तो आपको वहाँ पे कैमरा शो नहीं होगा, लेकिन आप चाहो तो सेल्फीज फोटोज खींच सकते हो। तो किस तरह से ये लाया गया है, क्या प्रोसेस है, कितनी प्राइस है, आज हम इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए फिर आरंभ करते हैं। कल जाए फर्स्ट ऑफ ऑल स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो इसमें आपको 6.67 इंच की full H D plus super AMOLED display देखने को मिल जाता है, 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में आता है, H D R ten certified है, वाइड वन एल वन का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और बात की तो भाई आपको फ्रंट में in display camera देखने को मिल जाता है। यस, और जो कैमरे की क्वालिटी वो शानदार, क्योंकि भाई अभी तक क्या होता है कि इससे पहले आपको जे टी ई जो कंपनी है उन्होंने first time in display camera वाला फ़ोन शोकेस किया था, लेकिन उसमें से क्या था कि जो क्वालिटी तो आपको शानदार देखने को नहीं मिला था। लेकिन अब जो है इसमें पूरी अच्छी तरह से इन्होंने ध्यान दिया है, क्योंकि भाई इन्होंने टोटल मिला के 16 पेटेंट फाइल किए हैं, 77 मिलियन डॉलर खर्चा किए हैं, उसके बाद में ये शोकेस हुआ है। अब भाई आर एन डी में इतना ज़्यादा खर्चा लगता है, आप खुद ही सोचिए कि भाई technology को ऊपर ले जाने के लिए, एक नई technology लाने के लिए कितना खर्चा किया जाता है। इन्होंने ए यू डी technology का यूज किया है, इसके थ्रू क्या होगा, पिक्सल बन जो से जो पिक्सल्स होंगे उसे चार भाग में डिवाइड कर दिया जाएगा और टोटल आपको सामने 5 मेगापिक्सल वाला ही रहेगा, लेकिन आपको 20 मेगापिक्सल की जो है फोटो क्लिक करके देगा, जिससे कि क्वालिटी होगी वो शानदार होगी। और इसमें सामने से आप देखोगे तो आपको नहीं दिखेगा, हालांकि अगर आप एक अंधेरे में देखते हो तो आपको हल्का सा ब्लैक ब्लैक देखने को मिल जाएगा, लेकिन अगर सामने से ऐसे देखते हो तो आपको जरा सा भी पता लगने वाला नहीं है। और जो कैमरा है वो भी आपको बढ़िया देखने को मिल जाता है। और अगर बात की जाए प्रोसेसर के बारे में, तो इसमें आपको लेटेस्ट processor Qualcomm Snapdragon का ट्रिपल एट प्लस देखने को मिल जाता है। ट्रिपल एट हालांकि आया ही हुआ था, लेकिन इसमें दुनिया भर की प्रॉब्लम्स थी, हीटिंग इशू आ रहे थे, क्योंकि वन प्लस एट प्रो तो भाई बहुत ज़्यादा हीट हो जाता था, कैमरा ही काम करना बंद कर देता था। लेकिन इसमें जो ट्रिपल एट प्लस आया हुआ है और भाई परफॉर्मेंस एक नंबर आपको देखने को मिल जाएगा, कोई भी इसमें आपको लैग देखने को नहीं मिलेगा। U F S three point one की storage type, L P D D R five की रैम टाइप भी देखने को मिल जाएगा, यानी प्रोसेसर और डिस्प्ले दोनों एक नंबर आपको देखने को मिल जाएगा। और अगर बात करें कैमरा के बारे में, तो इसमें आपको बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप, एक सौ आठ मेगापिक्सल का मेन कैमरा, जिसमें आपको सैमसंग का एच एम एक्स सेंसर देखने को मिल जाएगा। हालांकि सेंसर थोड़ा पुराना है, लेकिन तब पर भी काम चलाऊ है। और अगर बात की जाए तो इसमें आपको ट्वेल्व मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल देखने को मिल जाएगा, एट मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस जो आप फाइव इंटू तक जूम कर पाओगे, और अगर सॉफ्टवेयर के थ्रू आप फिफ्टी इंटू तक भी जूम कर सकते हो। बात करें तो इसमें आपको ट्वेंटी मेगापिक्सल का in display सेल्फी कैमरा देखने को मिलने वाला है। और भाई डिस्प्ले की जो सेल्फी कैमरा वो भी आपको शानदार देखने को मिलेगा। एट्टी ई की तरह आपको खराब क्वालिटी देखने को नहीं मिलेगा, बल्कि उससे बहुत ज़्यादा मच मच बेटर आपको क्वालिटी देखने को मिल जाएगा। और आगे बात कीजिए बैटरी और चार्जर के बारे में, तो इसमें आपको पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगा, बाईस सौ पचास, बाईस सौ पचास एम एच की दो पैरेलल बैटरी देखने को मिलेगा। और इसमें आपको एक सौ बीस वोट का फास्ट चार्जर का सपोर्ट देखने को मिलेगा, पचास वोट का वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलेगा। यानी भाई चार्जर के मामले में भी ये सबसे आगे ही बढ़ चुके हैं। बात कीजिए यूआई के बारे में, तो इसमें आपको out of the box M I U I twelve point five देखने को मिलेगा, एंड्रॉइड इलेवन का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। और अगर बात कीजिए सेंसर्स के बारे में, तो इसमें आपको in display fingerprint sensor देखने को मिलेगा, फेस अनलॉक का सपोर्ट देखने को मिलेगा, डुअल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलेगा, यूएसबी टाइप सी का पोर्ट देखने को मिलेगा। लगभग आपको सारे सेंसर्स देखने को मिल जाएंगे। ओनली इसमें आपको three point five M M jack वाला गड्ढा देखने को नहीं मिलेगा। ओवरऑल जो बात की जाए फ़ोन बहुत कमाल शानदार बिल्ड क्वालिटी की बात की जाए तो इसमें आपको फ्रंट और बैक में ग्लास का ही सपोर्ट देखने को मिलेगा, कोरियन गोरिल्ला ग्लास विक्टस की जो प्रोटेक्शन फ्रंट में देखने को मिलेगा और बैक में आपको सिरामिक सील्ड की प्रोटेक्शन देखने को मिलेगी। और सिरामिक सील्ड के प्रोटेक्शन का यूज करने की वजह से जो फ़ोन अगर आप पकड़ते हो तो आपको प्रीमियमनेस फील आने वाली है, क्योंकि अदर्स कंपनीज भी इसका यूज़ करती रहती है। और इसमें जो मी इलेवन अल्ट्रा जो अभी आया हुआ है रिसेंटली, तो बिक भी रहा है, तो उसमें भी आपको बैक में सिरामिक सील्ड और फ्रंट में गोरिल्ला ग्लास विक्टस का ही सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और जो बात की जाए बढ़िया है, इसमें आपको ग्लास बैक देखने को मिलता है, साइड का जो फ्रेम वो एल्यूमिनियम का देखने को मिल जाता है, यानी बिल्ड क्वालिटी भी शानदार है। प्लस future की technology को जो अभी आपको शोकेस कर दिया गया है। हालांकि जो सैमसंग की जेड फ्लिप सीरीज आने वाली जेड फ्लिप थ्री और जेड फोल्ड थ्री, उसमें भी आपको in display camera ही देखने को मिलेगा, लेकिन उसमें थोड़ा सा हल्का आपको दिखेगा, लेकिन इसमें जरा सा भी आपको दिखने वाला नहीं है। और अगर बात की भाई प्राइसिंग के बारे में, तो ये चाइना में चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे युआन यानी लगभग पाँच हज़ार युआन का ये बिकना स्टार्ट हुआ है। और अगर इंडियन करेंसी में उसे कन्वर्ट करते हैं तो लगभग प्राइस साठ हज़ार रुपये हो जाती है। और अगर उसे चाइना से अगर यहाँ पे बुलाते, क्योंकि इतना फ्यूचरिस्टिक फ़ोन है तो यहाँ पे बनाना तो इम्पॉसिबल है, उसे चाइना से इंपोर्ट करना पड़ेगा। और अगर चाइना से इंपोर्ट करते तो कस्टम ड्यूटी बाप रे बाप बहुत ज़्यादा लग जाएगा। साठ हज़ार का फ़ोन है, लगभग अस्सी नब्बे हज़ार तो ऐसे ही पहुँच जाएगा। तो इसके लिए इसे चाइना में ही खाली बेचा जाएगा, अदर कंट्रीज़ में बेचा जा सकता है अभी कोई भरोसा नहीं है, लेकिन इंडिया में कंफर्म है कि नहीं बेचा जाएगा। लेकिन इंडिया में इसे शोकेस के लिए ज़रूर लाया जाएगा, जैसे Mi mix alpha लाया गया था वैसे ये फ़ोन भी ज़रूर लाया जाएगा कि भाई किस तरह से technology वर्क कर रहा है और future वाली technology कैसे अब जो है mi धीरे धीरे करती जा रही है। तो भाई mi ने फ्यूचरिस्टिक technology की बहुत ज़्यादा काम किया, जैसे कि रिसेंटली एयर चार्जर आप हवा में रख दीजिए, ऑटोमेटिक फ़ोन चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगा। Xiaomi वो technology फ्यूचरिस्टिक technology के बारे में अभी हमें बताना स्टार्ट कर चुकी है। तो चलिए गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बाद जो बेल आइकन है उसे भी दबाएं और एक्साइटिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।